हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। GS WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर जीएस की फुल प्रिपरेशन कराते हैं जो किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। हेल्पफुल इसलिए होती है क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं इसी तरीके से हैं, पहले थ्योरीज पढ़ते हैं, फिर एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, फिर वन लाइनर सॉल्व करते हैं। और रेगुलेटिंग एक्ट की क्लास से लेकर के हर चैप्टर हम लोगों ने इसी तरीके से कवर किया है। ये हम लोग भाग छः पढ़ रहे थे। भाग छः में हम लोग सब कुछ कंप्लीट कर लिए थे। आज आखिरी है भाग छः का। भाग छः में हम लोग आज अधीनस्थ न्यायालय और उच्च न्यायालय के वन लाइनर सॉल्व करेंगे। इसके पहले हम लोगों ने सारा भाग छः बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया, थ्योरीज, एमसीक्यूज और वन लाइनर सारे सॉल्व कर लिए हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा और बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा और चीज़ें याद भी हो रही होंगी। भाग पाँच और भाग छः को किस तरीके से कनेक्ट कराया गया है, किस तरीके से अनुच्छेदों के अंतर से याद कराया गया है, आपको याद हो गई होंगी चीज़ें। और अगर नहीं देखा होगा तो पिछले सेशन जाके जरूर देखिएगा, बहुत हेल्पफुल होगा एग्जाम के लिए आपके। तो अब हम लोग देखते हैं वन लाइनर के लिए। वन लाइनर इसलिए जरूरी होता है क्योंकि वन लाइनर हमारे दिमाग को बूस्टअप करने का काम करता है, हमारी मेमोरी को इन्हेंस करने का काम करता है दोस्तों, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा, संविधान के किस अनुच्छेद में है? एक उच्च न्यायालय होगा तो अनुच्छेद 214 में है। और भारत के लिए एक सर्वोच्च न्यायालय होगा, अनुच्छेद 124 में है। 124 में 90 जोड़ देते हैं, 214 आ जाता है। चाहे 12 का उल्टा कर दे, 21 आ जाएगा इधर, ठीक है, ये भी कर सकते हैं, ठीक, ये हो गया। दूसरा है, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो कुल उच्च न्यायालयों की संख्या भारत में 25 है, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है। और तीसरा क्वेश्चन है, 25वां उच्च न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया? तो 25वां उच्च न्यायालय आंध्र प्रदेश के अमरावती में स्थापित किया गया है, ठीक है, ध्यान देना है। और आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कितने ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनका अधिकार क्षेत्र एक राज्य या एक संघ शासित क्षेत्र से अधिक है, फैला है, ठीक है, ध्यान से बताइएगा। पिछले सेशंस में हमने पूरी मैपिंग के साथ इसको बताया था, भारत का नक्शा बना के दोस्तों, ठीक है, बताइएगा। <clears throat> चौथा है, उच्च न्यायालय संविधान के किस अनुच्छेद में है, किस भाग में है और किस अध्याय में है? तो उच्च न्यायालय हमारे संविधान के अनुच्छेद 214 से 232 है, भाग 6 में है और अध्याय 5 है। अध्याय 5 है लेकिन अध्याय 6 में क्या है? अध्याय 6 में अधीनस्थ न्यायालय है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। संविधान के भाग 5 में 5 अध्याय हैं और संविधान के भाग 6 में 6 अध्याय हैं, ठीक है, ये चीज हो जाएगी। पांचवा है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु 62 वर्ष है और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु 65 वर्ष है। अब आपको ये बताना है इनकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए नियुक्त होने की, ठीक है। उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्त होने की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, बहुत बार बता चुके हैं, ठीक है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अब देखते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन।
उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन और भत्ते कहां से दिए जाते हैं? तो वेतन भत्ते जिस राज्य में काम करेंगे, है कि नहीं, मतलब जहां पर काम करेंगे वहां के राज्य की संचित निधि से उनको वेतन भत्ते दिए जाएंगे, ठीक है, ये ध्यान देना है। सातवां, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय है, संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो दो या दो से अधिक क्या जाता है? तीन, तीन के बाद एक ही उच्च न्यायालय होगा, मतलब अनुच्छेद 231, ठीक है, ऐसे याद किया जाता है, ठीक हो गया। आठवां है, राज्यपाल को उसके पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को पद एवं गोपनीयता की शपथ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। और यहां पर ध्यान देने वाली बात है, मुख्य न्यायाधीश मतलब उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं किसके समक्ष शपथ लेते हैं? तो राज्यपाल के समक्ष शपथ लेते हैं। मतलब राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाते हैं और मुख्य और न्यायाधीशों को उच्च न्यायालय के राज्यपाल शपथ दिलाते हैं, तो दोनों एक दूसरे को दिलाते हैं, ये चीज ध्यान देना है। अब आपको यहां पर यह बताना है, राज्यपाल को उसके पद एवं गोपनीयता की शपथ, तो राज्यपाल का शपथ संविधान के तीसरी अनुसूची में है या संविधान में किसी विशिष्ट अनुच्छेद में इनका प्रावधान किया गया है? बहुत बार बता चुके हैं और आपको कमेंट सेक्शन में लिखने के लिए इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आप लिखेंगे, आपका रिवीजन होगा, आपको याद होंगी चीजें, ठीक है, ये चीज ध्यान दीजिएगा। और अगर नहीं पता है तो आप सर्च करके लिखेंगे, सर्च करने में आपकी बुद्धि लगेगी, आपको याद होगा, फिर लिखेंगे और अच्छे से याद होगा, ठीक है, इसलिए कहा जाता है, ठीक। नाइन्थ है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पेंशन कहां से दी जाती है? अब उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को वेतन राज्य की संचित निधि से दिया जाएगा। अब रिटायर हो गए हैं तो पेंशन कौन सा राज्य देगा? मान लीजिए किसी न्यायालय में थे जिसकी अधिकार क्षेत्र अधिकार क्षेत्र कई राज्यों में थी, मान लेते हैं गुवाहाटी में थे, गुवाहाटी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे, तो उनका अधिकार क्षेत्र असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और बहुत बढ़िया मिजोरम में था, ठीक है। तो अब जब रिटायर हो गए तो कौन सा राज्य इसमें से देगा? इसीलिए ये विवाद ना हो, ये समस्या ना हो, इसलिए इनको रिटायरमेंट के बाद जो पेंशन मिलेगी वो केंद्र की संचित निधि मतलब भारत की संचित निधि से दिया जाएगा वेतन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मतलब इनको जो पेंशन दी जाएगी वो भारत की संचित निधि से, ठीक है। दसवां है, उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में विस्तार कौन कर सकता है? तो विस्तार उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में संसद कर सकती है, ठीक, इंपॉर्टेंट है, आसान भी है। ग्यारहवां है, किस केंद्र शासित प्रदेश का स्वयं का उच्च न्यायालय है? तो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है? दिल्ली है, दिल्ली का एक स्वयं का उच्च न्यायालय है और जम्मू कश्मीर का एक उच्च न्यायालय है, ठीक है, ये हो गया। बारहवां है, संसद कानून के माध्यम से किसी राज्य के उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र संघ राज्य क्षेत्र तक विस्तार कर सकती है या कमी भी कर सकती है, दोनों कर सकती है। तो संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 230 में है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है, ठीक है। और संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, अनुच्छेद 241 में है, ये भी पढ़े हैं, पढ़े पढ़ चुके हैं। और अभी जो अगला भाग आएगा हम लोगों का आठवां भाग, ठीक है, भाग सात तो निरसित कर दिया गया था, तो भाग जो आठ पढ़ेंगे उसमें संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक उच्च न्यायालय अनुच्छेद 241 के तहत, उसमें भी एक बार पढ़ेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा। तेरहवां है, वर्तमान में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीशों का वेतन कितना है? तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन ढाई लाख रुपए और उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश का वेतन दो लाख पच्चीस हजार रुपए और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन बता चुके हैं दो लाख अस्सी हजार रुपए और सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों का वेतन दो लाख पचास हजार और दो लाख पचास हजार कॉमन हो गया उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन और फिर two point two five lakh रुपए उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों का वेतन हो जाता है, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है। चौदहवां है चौदह अगस्त, देखिए चौदह अगस्त पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस है कि नहीं, ऐसे ही रिलेट हो जाती चीजें, ठीक है। अगस्त 2011 में कोलकाता उच्च न्यायालय के किस न्यायाधीश के विरुद्ध राज्यसभा द्वारा महाभियोग प्रस्ताव पारित किया गया था? मतलब राज्यसभा के द्वारा पारित कर दिया गया था इनके खिलाफ और इनको लगा कि लोकसभा से भी पास हो जाएगा तो इन्होंने अपना त्याग पत्र दे दिया। और त्याग पत्र किसको देते हैं? राष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है। अब ये ध्यान देना है वो कौन से न्यायाधीश थे, तो न्यायाधीश सौमित्र सेन थे, ठीक है, इनके साथ मित्रता का व्यवहार नहीं कर दिया गया, ठीक। अब देखिए पंद्रहवां है उच्च न्यायालय का एक अभिलेख न्यायालय होना। उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? तो अनुच्छेद 215 में निहित है। और सर्वोच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना अनुच्छेद, बहुत बढ़िया, अनुच्छेद 129 में है दोस्तों, ठीक है, ये चीज ध्यान दीजिएगा। और जब क्वेश्चन पूछा करें तो आप लोग आंसर दिया करिए, पिछली बार भी यही क्वेश्चन पूछे थे लेकिन सिर्फ एक लोगों का आंसर आया था दोस्तों, ठीक है, तो आप लोग आंसर दिया करिए, ठीक। सोलहवां क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के कितने उच्च न्यायालय की अधिकारिता एक से अधिक राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों तक है? तो ऐसे कितने उच्च न्यायालय? सात उच्च न्यायालय हैं। पिछले क्लास में भी देख चुके थे हम लोग मैपिंग के साथ, इस बार फिर देख लेते हैं। ये बांग्लादेश है और ये भारत का है और ये आ जाता है जम्मू कश्मीर और ऐसे करके ये थोड़ा सा आ जाता है मैप, ऐसे समझ लीजिएगा, ठीक है। ये हो गया भारत का नक्शा। एक इस कोने आ जाता है, दूसरा इस कोने, तीसरा इस कोने, चौथा इस कोने आ जाता है, मतलब कलकत्ता में ही यहाँ पर चौथा इस कोने, पांचवा यहाँ इस कोने आ जाता है, छठा इस कोने आ जाता है, सातवां दोस्तों बीच में आ जाता है, ठीक है। अब देखते कौन कौन सा है। तो यहाँ पर चेन्नई उच्च न्यायालय मतलब मद्रास उच्च न्यायालय, तो मद्रास उच्च न्यायालय की अधिकारिता एक तो तमिलनाडु में हो जाएगी और दूसरा यहीं पर पुदुचेरी है वहां हो जाएगी। यहाँ है केरल उच्च न्यायालय, तो केरल उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र एक तो केरल राज्य में हो जाएगा और यहाँ पर ऐसे फैला है लक्षद्वीप फैला है, वहां पर हो जाएगी, ठीक है। तीसरा इधर है बंबई उच्च न्यायालय, बंबई उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र इधर ऐसे महाराष्ट्र में हो जाएगा, यहाँ पर गोवा आ जाएगा और यहाँ पर दादरा नगर हवेली और दमन और दीव आ जाएगा, ये इस कोने हो गया। चौथा इस कोने ये कलकत्ता उच्च न्यायालय है, कलकत्ता उच्च न्यायालय ये पश्चिम बंगाल में इसका अधिकार क्षेत्र आ जाएगा और यहाँ पर ऐसे अंडमान निकोबार है यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर है गुवाहाटी उच्च न्यायालय, मतलब गुवाहाटी कहाँ है? असम में है, तो असम में आ जाएगा। और ये अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश की सीमा लग रही है असम से, फिर अरुणाचल प्रदेश से सीमा लग रही है नागालैंड की, यहाँ हो जाएगा। फिर मणिपुर छोड़ देंगे, यहाँ पर आ जाता है मिजोरम, तो ये हो जाएगा। यहाँ पर जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय है, इसका हो जाएगा अधिकार क्षेत्र। और यहाँ पर पंजाब उच्च न्यायालय है, पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय, और इसका अधिकार क्षेत्र पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में है, ठीक है। तो सात उच्च न्यायालय आपको सात सेकंड में याद हो गए पूरे दोस्तों, ठीक है, कि मतलब सात ऐसे कौन से उच्च न्यायालय हैं जिनका अधिकार क्षेत्र एक राज्य या एक केंद्र शासित प्रदेश से ज्यादा है दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज ध्यान से देखिएगा, नहीं पता है तो नोट कर लीजिएगा। सेवनटीन्थ है, उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की संख्या का निर्धारण कौन करता है? तो उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की संख्या का निर्धारण राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। एटीन्थ है, किसी किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में ट्रांसफर हो सकता है? तो एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में ट्रांसफर अनुच्छेद 222 के तहत हो जाता है, ठीक है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के अतिरिक्त न्यायाधीशों की समय अवधि कितनी होती है? तो दो वर्ष होती है। उच्च न्यायालय के अतिरिक्त न्यायाधीश और अपर न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में अनुच्छेद 224 में प्रावधान है और दो वर्ष के लिए दोनों की होती है, ठीक है, ध्यान देना है। बीसवां है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्च न्यायालय एक प्रकार का उच्चतर न्यायालय है और बताए हैं उच्चतर न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। और उच्चतर न्यायालय कौन से होते हैं? सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय। और अधीनस्थ न्यायालय कौन से होते हैं? जिला न्यायालय व सत्र न्यायालय होते हैं। और अधीनस्थ न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, ठीक है। तो यहां पर ध्यान देना, तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे, जाहिर सी बात हो गया। इक्कीसवां है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति किसकी सलाह लेते हैं? तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति किसकी सलाह लेते हैं? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो मुख्य न्यायाधीश कहां पर होंगे? किसी राज्य में होंगे। तो नियुक्त कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। तो राष्ट्रपति किसकी सलाह पर करते हैं? या तो सीजेआई के परामर्श पर करते हैं और उनके साथ साथ क्योंकि उस राज्य में मुख्य न्यायाधीश होंगे तो उस राज्य के राज्यपाल से भी परामर्श लेते हैं, ठीक है। मतलब सीजेआई और राज्यपाल, सीजेआई का मतलब भारत के मुख्य न्यायाधीश, मतलब सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। बाईसवां है, अधीनस्थ न्यायालय संविधान के किस अनुच्छेद, किस भाग और किस अध्याय में है? तो अधीनस्थ न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय मतलब जिला व सत्र न्यायालय, तो ये संविधान के अनुच्छेद 233 से 237 भाग 6 में है और अध्याय 6 में है, ठीक है, ध्यान देना है। मतलब हमारे संविधान के भाग 5 में 5 अध्याय, भाग 6 में 6 अध्याय है, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है। तेईसवां है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ राज्यपाल दिलाता है संविधान की तीसरी अनुसूची के तहत। और यहां पर ध्यान देने वाली बात है, और राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को शपथ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाते हैं, ठीक है, ये चीज ध्यान दें, दोनों दोनों एक दूसरे को शपथ दिलाते हैं, ठीक। चौबीसवां है, अनुच्छेद 233 के तहत जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति अभी बता चुके हैं, अधीनस्थ न्यायालय होता है, तो अधीनस्थ न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं, ठीक। पच्चीसवां है, न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरण अनुच्छेद 222 के तहत अभी ऊपर देख चुके हैं, कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। किसके परामर्श पर करते हैं? सीजेआई के परामर्श पर करते हैं। और सीजेआई जो परामर्श देते हैं वो अपने मन से नहीं देते हैं, वो वन प्लस टू वन प्लस टू के परामर्श पर उच्च न्यायालय के संबंध में न्यायाधीशों की नियुक्ति और स्थानांतरण के बारे में राज्य राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं। लेकिन सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में जब राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं तो वन प्लस फोर का कोलिजियम आ जाता है, ठीक है। मतलब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में कोलिजियम वन प्लस फोर होगा और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के संबंध में जो कोलेजियम होगा स्थानांतरण और नियुक्ति के बारे में वन प्लस टू होगा। अब आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि हमारे संवैधानिक प्रणाली में, हमारी न्यायिक प्रणाली में कोलेजियम व्यवस्था की शुरुआत किस वर्ष होती है, ठीक है। बहुत अच्छे से बता चुके हैं जब उच्च न्याय, जब सर्वोच्च न्यायालय हम लोग पढ़ रहे थे। छब्बीसवां है, जिला न्यायाधीश को सत्र न्यायाधीश कब कहा जाता है? तो जिला न्यायाधीश को सत्र न्यायाधीश तब कहा जाता है जब कोई व्यक्ति अस्त्र और शस्त्र उठा लेता है, मतलब जब किसी व्यक्ति के ऊपर फौजदारी मामला दायर होता है, मतलब जब न्यायाधीश, जिला न्यायाधीश फौजदारी मामला देखता है तब उसको सत्र न्यायाधीश कहते हैं। और जब वह होते तो दोनों एक ही हैं, चाहे जिला न्यायाधीश चाहे सत्र न्यायाधीश, होता एक है कोई, लेकिन जब वो दीवानी मामला देखेगा तब उसको जिला न्यायाधीश कहते हैं, लेकिन जब वो फौजदारी मामला देखता है तो उसको सत्र न्यायाधीश कहते हैं, ठीक है। ये चीज ध्यान देना। सत्ताईसवां है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को किस आधार पर हटाया जा सकता है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को असमर्थता एवं कदाचार के आधार पर हटाया जा सकता है, जिस आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा रहा था, ठीक। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, अट्ठाईसवां है, क्या जिला न्यायाधीश आजीवन कारावास या मृत्युदंड दे सकता है? तो बिल्कुल दे सकता है, लेकिन इसमें एक पेच है, पढ़ चुके थे, जब जिला न्यायाधीश किसी को आजीवन कारावास या किसी को मृत्युदंड देता है तो उसका जो अंतिम अनुमोदन होता है वो कौन करता है? वो उच्च न्यायालय करती है दोस्तों, ठीक है। जो उच्च, वो उच्च न्यायालय करेगी जो उसके अधिकार क्षेत्र में आएगा, ठीक है, ये ध्यान देना है। उनतीसवां है, उच्च न्यायालय के लिए कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 223 में कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति, मतलब एक जो मुख्य न्याय, न्यायाधीश होगा उच्च न्यायालय में, और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति और अपर न्यायाधीशों की नियुक्ति अनुच्छेद 224 में पढ़ चुके हैं पहले, ठीक। तीसवा है, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में किस अनुच्छेद में प्रावधान किया गया? तो जिला न्यायाधीश की नियुक्ति अनुच्छेद 233 पढ़ चुके हैं। इकतीसवां है, राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय किसकी परामर्श लेते हैं? अभी ऊपर एक्सप्लेनेशन में बता चुके हैं, जब राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में नियुक्ति करेंगे तो उसके बारे में जब वो न्यायाधीश किसी उच्च न्यायालय में होगा तो उस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श लेंगे, और वो उच्च न्यायालय किसी राज्य में होगा तो उस राज्यपाल के परामर्श से करेंगे, और पूरे न्यायाधीशों की नियुक्ति में सीजेआई परामर्श देते हैं, और सीजेआई परामर्श देते हैं वन प्लस टू के कोलिजियम से, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है।
बत्तीसवां है, उच्च न्यायालय में अपर और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति किस अनुच्छेद में, अभी ऊपर एक्सप्लेनेशन में बता चुके हैं, एक्सप्लेनेशन ही सुन लेंगे तो आपके आधे से ज्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे, चाहे एग्जाम में चाहे यहीं पर। अनुच्छेद 224। तैंतीसवां है, 2013 में कितने राज्यों में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई? तो 2013 में तीन राज्यों में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। कौन कौन सा? मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा दोस्तों, ठीक है, ध्यान देना है। देखिए जैसे जैसे ये भारत का नक्शा है ना, ये देखिए, ये ये अभी देखे थे हम लोग, यहां पर असम है ऐसे, ठीक, यहां पर असम है, ये गुवाहाटी उच्च न्यायालय है। गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में ये आ जाता है अरुणाचल प्रदेश, यहीं पर आता है ऐसे नागालैंड, ये है मणिपुर, मणिपुर नहीं आता है, यहां पर मिजोरम है, मिजोरम आ जाता है, मतलब ये आता है नागालैंड आता है, अरुणाचल प्रदेश आ जाता है, ठीक है। अब बचा क्या क्या, यहां मेघालय ऐसे बचा और यहां पर ऐसे त्रिपुरा बचा और ये मणिपुर बचा। तो इन तीनों के लिए, इन तीनों के लिए तीन के लिए तेरह में किया गया, तीन का तेरह कर दिया ना, तेरह में तीन के लिए किया गया, ठीक है। पूरा उच्च न्यायालय आपका याद हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, विद मैपिंग रट जाएगा पूरा, ठीक। तो कौन कौन से तीन बचे थे? यही तीन बचे थे। कौन कौन से? मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा। तो इन तीनों के लिए कब कर दिया गया? 2013 में कर दिया गया। इसके पहले ये किस न्याय किस न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आते थे? तो जाहिर सी बात है गुवाहाटी के ही में आएंगे ये, ठीक है। मतलब गुवाहाटी के पहले कितने थे? असम एक दो तीन चार पांच छह सात थे दोस्तों, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है। चौंतीसवां है, किस उच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि एक ही बार में तीन बार तलाक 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 कह देने से तलाक नहीं माना जाएगा और उसको अवैध माना जाएगा उस तलाक को, तो वो इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने ऐसा निर्णय सुनाया था। पैंतीसवां है, उच्च न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालय का अधीक्षण करना संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 227 में है दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने पूरे 35 One Liner क्वेश्चन पढ़ लिए हैं और इसी में आपका पूरा एक बार फिर से उच्च न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय पूरा रिवीजन हो गया है, ठीक है। और इसके पहले हम लोग एमसीक्यूज कर चुके थे और अगर आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिए उससे, क्योंकि उसमें सारा पीडीएफ हम सेंड करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा। उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।